नमस्कार मित्रों, स्वागत याब शभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से बिरिश्चिकराशी बालो अगले दो दिन में आपकी जिन्दगी में होगा एक बहुत बड़ा परिवर्तन जीहा दोस्तों, अगले दो दिनों में यहाद दो कारे होकर रहेंगी और बहुत सारी खुस खबरियां आपकी जोली में आने वाली है जीहा दोस्तों, मेरी मुविश्वाणी आज तक गलत नहीं हुआ है और ना ही इसे कोई गलत कर सकता वीडियो बहुत खास है, ग्रहनक्षत्रों के चाल की आधार पर आज की वीडियो का निर्मान हुआ है अता आप सभी बगतों से निवेदन है, अनुरोध है, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा आने वाले अगले दो दिन आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपकी नोक्री कैसी रहेगी, आपका स्वास्त कैसा रहेगा, तो वहीं आपके प्रेम संबंध कैसी रहेगी अगले दो दिनों में क्या बदलाव आपकी जिन्दगी मिले कराने वाले ही क्या साउधनिया आपको बरतनी होगी और सबसे जरूरी बात वीडियो के अंत में हम उपाई भी दिये हैं जो भी व्यक्ति सच्चे मन से सच्ची सिद्ध सी अगले दो दिन में ये उपाई कर लेगा उनकी परिसानिया तो खत्म होगी ही होगी साथ ही साथ कोई नई परिसानी आपका बाल भीवाका नहीं कर पाएगा क्योंकि इस योग में इतनी सक्ती ही है सक्ती ही कुछ ऐसी है आप से बस दोनों हाथ जोड़कर अनुरोध करते हैं वीडियो को अंत तक देखिएगा और ये उपाई लेकर ही जाईएगा सबसे पहले जो भी सच्चे भग सबसे बढ़कर अपने मावाप को मानते हैं मावाप से सच्चा प्रेम करते हैं वही वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जिस भी भगवान को आप सच्चे दिल से मानते हैं उनका नाम जरूर लिखें वीडियो को शुरू करने स पहले एक सुभ विचार परत्ता तो वक्त है कभी हालात के रूप में तो कभी मजबूरियों के रूप में भाग ये तो बस आपकी काविलियत देखता है जीवन में कभी भी किसी से अपनी तुलना मत करो आप जैसे हैं सर्व स्रिठ हैं जो लोग दुसरों से खुद की तुलन करते हैं उन्हें यहां बात समझ आनी चाहिए कि सूरी और चमक्रमा दोनों ही चमकते हैं लेकिन अपने अपने समय पर बात अगर आपको समझ आई हो वीडियो को लाइक करें और नीचे दिये गए कमेंट सेक्शन में लिखें राध ही राध हे जै हो सावरिया सेट की जै हो कृष्ण करहिया लालकी चरिये इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते ही आने वाले अगले दो दिनों के राशिफल दोस्तों यह समय किसी अनुभवी तथा प्रभाव साली लोगों का सानिध्धी मिलेगा जिससे आपकी विचार सैली में सकारतमक्ता आएगी कार्यो को जल्दबार जी की बजाए सोच समझ कर श्टथा शांती पुर्ण तरीके से निप्टाने का प्यास करें तो आपके रियच्छ रहेगा वहीं दोस्तों अगर आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो यह समय किसी नजदी की संबंधी की बज़ह सी धन की हानी होने की इस्थ पढ़ सकती हैं इस बात का जरा ध्यान रखिएगा इसके उपरांत आपके लिजो समय होंगी आपके दिनचर्या के लिजो समय होंगी इस समय सकारत्मग ग्रहस्तिती बनी हुई है बच्चों की उपलब्धी संबंधी कोई सुब समाचार मिल सकता है परिबार के साथ मनुरं एक साथ लेकर सेलने की कोशिश करें आपके लिए अच्छा रहेगा और इससे घर में सकारत्म माहौल बना रहेगा बजट का भी आपको इस समय धियान रखना बेहत जरूरी है बढ़ते हुई खर्चों पर रोक लगाएं और फिजूल खर्ची अभी आपको नहीं करना है आ आपके लिए अच्छा रहेगा इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगी पिसले कुछ समय से आप किसी के साथ चल रहे खराब संबंधों में सुधार आएगा अगर कहीं निवेस करने की योजना बना रहे हैं तो उसे आप इस समय कर सकते हैं आपको अच्छा खासा लाग दे सकता है आपके आत्म विश्वास को भी बल मिलेगा और इस समय किसी भी यात्रा को अस्थगित रखना आपके हित में रहेगा कुछ विपरित परिस्ततियां बनते कारियों में रुकावट भी डालेगी ऐसी इस्तति म ध्यारी और सयम रखना आपके लिए बेहत जरूरी है पैसे को लेंदेन टालने का प्रियास ही करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा अन्त होने से आप अपने कारियों में फोकस नहीं करपाएंगे इस वजह से आपके दिकतें बढ़ सकती है इसके उपराउन्त आपके ल मंधों में भी शुधार आएगा जमेन जाइदा सम्मंधित काम रुका हुआ है तो आज उसका कोई हल निकल सकता है बेहस्तता के उचित परिणाम भी आपको मिलेंगे देखिए दोस्तों आपको ध्यान देना है किसी भी परिस्तिती में शांती और धहर्य बना कर रखना इथाबाद में आपको पस्ताना पड़ सकता है वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय हूंगे आपके दिन चर्या के लिए जो समय हूंगे शितारे कहते हैं रुका हुआ पैसा आई का स्रोथ दोबारा सुरू होगा और आप अपने कार्यों को वेवस्तित रूप से क्रियान करने में सफल रहेंगी पिसले कुछ समय से चल रही उधल पुधल से आज कुछ राहत मिलेगी समाजिक सित्र में भी आपका शंपर्क दाइरा बढ़ेगा वहीं दोस्तों दोस्तों की मदद करने से आपको आत्मी खुसी मिलेगा परन्तु साथ ही साथ अपने कारियों पर भ बजना है वहीं दोस्तों अगर आपकी व्यवशाय को लेकर बात करें तो यह समय कारिक्षेत्र में कोई भी लिये गए व्यवसाय निर्णाई उचित रहेंगे कोई नया ओडर मिलने से पहले उसके बारे में पूरी तरह से जानकारी जरूर हाजिल कर लें इस समय व्यवसाय बिजनस में अपने प्रतिद्वेंधियों से अभी साउड हन नहीं बैतर होगा अपनी गतिवीधियों को दुसरे के सामरे जाहिर ना करें हाला कि कुछ नए कंट्रेक्षन भी हाथ आएंगे ऑफिस के काम को लेकर कुछ सिंता आपकी रह सकती है लेकिन यहाँ पर आपको ध भी हां रखना होगा विवसाई में बजर्ट से जादा इन्वेस्टमेंट ना करें इस समय कामकास और जिम्मेदारियों की अधिकता रहेगी साजेदारी संबंधित कारोबार में आपकी गलत फहमिया दूर करने की कोशिश करें नौकरी पैसा लोगों को योगिता के दूर बनाएगा तथा आप घर वातावरन भी सुखद बना रहेगा अत्यधिक बेस्तुता के कारण ठकान और तनाव रह शकती हैं कुछ समय अपने आराम के लिए भी जरूर निकालें और स्वास्ते के प्रती सजग रहें ये आपके लिए अच्छा है दोस्तों अगर खास उपाय की बात करें तो मिट्टी बर धनिया को हलकी हाथ से मिक्स कर लें और फिर थोड़ा सा पानी उसमें डाल दें ऐसा करने के बाद बरतन को उस उत्तर दिसा में रख दें और हर रोज उसमें आपको थोड़ा थोड़ा सा पानी देना है जब धनिया निकल कर बड़ा हो तो उसे प्रयोग में ले ले और सिक्के को लाल कपड़े में बांध कर कार्याले या फिर किसी धन रखने वाले अस्थान में रख दें और रखने के कुछ ही दिनों बाद आपका जो है आर्थी किस्ति काफी ज्यादा सुधरने लगेगी और यहां उपाई बहुत ही कारगार स एक बर आप जरूर करके देखिएगा आपको जरूर लाग होगा